कक्षा आठ के सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से स्वागत है आपके ही अपने YouTube channel पर। दोस्तों, हमारा आपकी जो भूगोल की किताब है ना, उसका ये दूसरा अध्याय चल रहा था पहले ही, इसका हमने एक पार्ट कवर कर लिया है, जिसका नाम है भूमि, मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य संसाधन, वन्य जीवन संसाधन। तो इसका हमने एक पार्ट कवर कर लिया है। अब बचा हुआ जो पार्ट है हम आज कवर करेंगे। आप सभी को पता है कि आपका सिलेबस चेंज हो चुका है, मतलब कुछ उसमें से कट चुका है, पार्ट हट चुके हैं, कुछ आ, कुछ चैप्टर में से कुछ कुछ पोर्शन जो है कम हो चुका है। तो उसी के अकॉर्डिंग हमारी जो क्लासेस हैं वो चल रही हैं। तो आप निश्चिंत होकर पढ़ें, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ाया जा रहा है। अगर आपने पीडीएफ डाउनलोड डाउनलोड नहीं की है तो आपके लिए WhatsApp Group बना ही रखा है, तो वहाँ पर उसको ज्वाइन करके आप उसको डाउनलोड कर लो और देख लो कि कौन कौन से चैप्टर हटे हैं, कौन कौन से नहीं हटे हैं। चलिए इसको हम आगे जो बचा हुआ पार्ट है इसको हम अच्छे से समझते हैं। अगर आपने पहला नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में दिया हुआ है, उसको ज़रूर देख लेना, वरना आपको फिर कैसे समझ में आएगा ये। आज हम पढ़ेंगे संसाधनों के बारे में, जिसमें हम पढ़ेंगे मृदा। तो मिट्टी भी क्या है, एक संसाधन है। क्या है, मिट्टी भी एक संसाधन है। तो आखिर जो ये मिट्टी होती है इसके निर्माण में कौन-कौन से कारक जिम्मेदार होते हैं। मतलब आपने देखा होगा कि अपना जो रेगिस्तान है यहाँ पर कैसी मिट्टी है, रेतीली। आप देखो महाराष्ट्र वगैरह की तरफ काली मिट्टी है, दूसरी तरफ भूरी भूरी सी मिट्टी पाई जाती है। तो ये कैसे होती है, सभी जगह एक जैसी कैसे नहीं होती। तो ये जो मिट्टी होती है ना, ये कहाँ पर कैसी होगी, इसके निर्माण में कुछ कारक जिम्मेदार होते हैं, उसी को हम यहाँ पर पढ़ेंगे। समझ में आ गया? देखो जैसे जो मिट्टी होती है ना, उसकी जनक सेल कैसी है। वो जनक सेल का मतलब है कि यानी कि पोल, मतलब इसके अंदर की जो मिट्टी है ना वो कैसी है, ये भी बाहर मिट्टी कैसे होगी इसको डिसाइड करती है। दूसरा जलवायुवीय कारक भी इसको डिसाइड करता है कि कहीं का कहाँ, मतलब वो उस जगह की मिट्टी कैसे होगी। जैसे अपना रेगिस्तान है, इसमें आप देखोगे कि यहाँ पर तो गर्मी कितनी ज़्यादा है, पेड़ पौधे ही नहीं है, तो यहाँ की मिट्टी नमी वाली हो सकती है क्या, गीली गीली मिट्टी हो सकती है क्या यहाँ पर, कैसे होगी, है ना, यहाँ पर वर्षा वगैरह ही नहीं है, है ना। तो इसलिए यहाँ की मिट्टी कैसे होगी, रेतीली होगी। तो इसलिए वहाँ की जो जलवायु है ना, वहाँ पर वर्षा आती है कि नहीं आती है, वहाँ का मौसम कैसा है, गर्मी वगैरह कितनी है, ये सभी डिसाइड करते हैं कि वहाँ की मिट्टी कैसे होगी। और दूसरे भी कारक होते हैं, जैसे वहाँ की स्थल आकृति कैसी है, मतलब वहाँ का जो स्थल है ना वो मैदान है, पहाड़ है, रेतीला है या बरसात वाला इलाका है, कौन सा है, तो ये सभी भी डिसाइड करते हैं। दूसरा है जो जैव पदार्थ होते हैं, जैसे वहाँ पर जीव जंतु हैं कि नहीं है, वहाँ पर पेड़ पौधे हैं कि नहीं है, तो ये सभी भी डिसाइड करते हैं कि वहाँ की मिट्टी कैसी होगी। कैसे? जैसे कहीं पर पेड़ पौधे ही पेड़ पौधे, तो वहाँ की मिट्टी अच्छी होगी क्योंकि उसमें मिट्टी में पत्तियाँ मिलती रहेगी, पेड़ पौधे जब गल जाएंगे तो वो उसका अवशेष उसमें मिलते रहेंगे, तो वहाँ की मिट्टी अच्छी होगी। अब जहाँ पर ये सभी हैं नहीं तो वहाँ की मिट्टी कैसी होगी? अच्छी नहीं होगी। तो ये सभी भी डिसाइड करते हैं मिट्टी के निर्माण में। अगला है उसके संगठन में कितना समय लगा है, तो जितना ज़्यादा समय लगेगा उतनी ही वो मिट्टी अच्छी होगी। तो उसमें जितना समय लगता है वो भी डिसाइड करता है कि वहाँ की मिट्टी कैसी होगी। ठीक है, तो ये मृदा निर्माण के कारक थे कि कहीं किसी भी स्थान की मिट्टी कैसे होगी कैसे नहीं होगी। अब आगे बढ़ते बढ़ते हैं और इसको जानते हैं, मिट्टी यानी कि मृदा का निम्नीकरण और संरक्षण के उपाय। पहले टॉपिक समझते हैं, मिट्टी का निम्नीकरण क्या होता है, यानी कि जो मिट्टी है वो एक स्थान से मान लो दूसरे स्थान पर चली गई, या वो वहाँ की जो मिट्टी है वो ख़राब हो गई किसी भी कारण से, है ना, जैसे उसका अपरदन हो गया, ये सभी क्या है, ये निम्नीकरण है। ये सभी क्या है, निम्नीकरण है। तो ये तो हो गया निम्नीकरण। तो ये जो निम्नीकरण है ना, जैसे मान लो बरसात आई और बड़े बड़े गड्ढे हो गए, यानी कि वो जो मिट्टी थी उसका निम्नीकरण हो गया, तो इसको हम कैसे बचाएंगे वो हम इसमें पढ़ने वाले हैं दोनों चीज़ों को, निम्नीकरण क्या है और कैसे हम इसको बचाएंगे। तो पहले हम समझते हैं, जैसे मिट्टी का अपरदन हो गया, क्या होता है अपरदन, यहाँ पर देखो इमेज में दिख रहा होगा, जैसे बड़े बड़े गड्ढे हो गए, मिट्टी कब हुए ये, जब बहुत ज़्यादा बारिश हो गई, तो ये क्या हो गया, मृदा अपरदन हो गया, है ना। एक तो इस तरीके से मिट्टी का निम्नीकरण होता है। दूसरा क्षीणता, यानी कि जो मिट्टी है वो जैसे मान लो हमने ज़्यादा दवाइयाँ छिड़क दी खेतों में, तो जो मिट्टी है ना वो उपजाऊ ही नहीं होगी, वो, वो बिल्कुल कड़क हो जाएगी, है ना, उसमें फसलें ही नहीं होगी, यानी कि उसकी क्षीणता हो जाएगी। या फिर मिट्टी जो है एक वो उस वो वहाँ से एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहकर चली जाएगी। तो ये क्या होता है, मिट्टी का क्षीणता होना होता है। तो ये दो खतरे जो हैं मिट्टी में देखने को मिलते हैं। अब ये जो दोनों खतरे हैं ना वो या तो मनुष्य के द्वारा भी हो सकता है या प्रकृति के द्वारा भी हो सकता है। कैसे, जैसे बरसात आई, अब बरसात मनुष्य ने तो की नहीं है, बरसात किस वजह से हुई, प्रकृति की वजह से, तो उस वजह से मृदा का अपरदन हो गया। तो ये क्या हो गया, ये तो हो गया प्राकृतिक कारण मिट्टी के निम्नीकरण का। दूसरा है, हमने बहुत ज़्यादा पेड़ पौधे वगैरह काट दिए तो वहाँ पर वो वो जो स्थान है वो सूख जाएगा, तो इससे भी जो मिट्टी है है ना, और मान लो कभी बरसात आई तो वो मिट्टी आराम से बहकर चली जाएगी। तो ये कौन सा कारण हुआ, मानवीय कारण, मतलब मनुष्य के द्वारा ही तो हुआ है ना ये। तो ये दो कारण से जो है मिट्टी निम्नीकरण होता है, मनुष्य वाला और एक प्राकृतिक। अब जैसे यहाँ पर देखो वनोन्मूलन हो गया, मान लो हमने बहुत ज़्यादा पेड़ काट दिए तो इससे भी मिट्टी का निम्नीकरण होगा। दूसरा, हमने बहुत ज़्यादा पशुओं को चराया, मान लो कहीं पर अच्छे से घास वगैरह उगी हुई है, अब वहाँ पर हमने बहुत ज़्यादा पशुओं को चराया तो वहाँ की घास हट जाएगी, जब घास हट जाएगी बारिश आएगी तो वो मिट्टी आराम से बहकर चली जाएगी, क्योंकि अब उसको रोकने वाला कोई कोई नहीं रहा। पहले घास थी तो उसको थोड़ी बहुत पकड़ कर रखती थी। तो ये अति चारण का मतलब बहुत ही ज़्यादा हम उसमें पशुओं को वगैरह को चरा दें तो ये भी मिट्टी के निम्नीकरण का कारण बनता है। हम रासायनिक उर्वरक जो हमारे खाद वगैरह आते हैं, डीएपी वगैरह कई सारे, इनसे अगर इनका ज़्यादा यूज़ कर लें खेतों में तो इनसे भी मिट्टी ख़राब हो जाएगी। हम दवाइयाँ बहुत ज़्यादा छिड़क लें, कीटनाशकों का उपयोग कर लें, इससे भी हो जाएगी। बहुत ही ज़्यादा वर्षा आ गई तो वो भी बड़े बड़े खड्डे आपने देखे हैं चित्र में।
ऐसे हो जाएंगे। भूस्खलन हो गया मतलब मिट्टी ढह गई एक तरीके से। भूस्खलन क्या होता है, देखो डायग्राम में, फोटो में देखो, इमेज में देखो, ये भूस्खलन हो गया, इससे भी क्या हो गई, मिट्टी खराब हो गई, निम्नीकरण हो गया, बाढ़ आ गई तो भाई साहब फिर तो होनी ही है मिट्टी खराब। तो ये सभी कुछ हमने देखा मिट्टी के निम्नीकरण के कारण कि आखिर मिट्टी खराब क्यों होती है, मिट्टी का निम्नीकरण क्यों होता है। अब हम देखेंगे कि यार ये जो निम्नीकरण होता है क्या इसको हम बचा भी सकते हैं, मतलब इसका संरक्षण कर भी सकते हैं। तो बिल्कुल, जैसे पहला यहाँ पर है मल्च बनाना। तो फोटो में देखो मल्च ऐसे बनाते हैं। ये यहाँ पर देखो दोनों तरफ पेड़ पौधे हैं, है ना। इन पेड़ पौधों के बीच में जो जगह होती है उसमें कुछ भी ऐसे पदार्थ मतलब ऐसे डाल देना, जैसे हमने पेड़ पौधों की कुट्टी डाल दी, कुछ ऐसे करके लकड़ियाँ होती हैं ना वो वो डाल दी, पत्तियाँ वगैरह से ढक दिया, या किसी भी प्रकार से उस स्थान को ढक देना, जिससे क्या होता है वो जो ज़मीन है ना, वो जो खाली स्थान है वो तो उसमें नमी बनी रहेगी, उसमें गीलापन बना रहेगा। तो ये होता है मल्च बनाना। आगे देख, इससे क्या होता है, आर्द्रता बनी रहती है। दूसरा है वेदिका फार्म। वेदिका फार्म का मतलब होता है इस तरीके की वो स्टेप, वो जो सीढ़ियाँ होती हैं ना, सीढ़ियाँ, तो जो पहाड़ी इलाके होते हैं ना उनमें सीढ़ियों की तरीके से खेती करना, समझ गए। वैसे डायग्राम दिख रहा होगा, इमेज दिख रही दिख ही रही होगी। तो इस तरीके से खेती करने से भी क्या होता है, निम्नीकरण हो बचता है। अब यहाँ पर आप सोचो कि इससे जो मिट्टी है वो कैसे बचेगी। इससे ऐसे बचेगी कि अगर मान लो इसमें हम ये सीढ़ी नुमा खेत नहीं बनाते और बिल्कुल ऐसे प्लेन होता तो क्या होता है, यहाँ से बारिश आती, बारिश का पानी यहाँ से गिरता और इस पूरी मिट्टी को आराम से, क्योंकि इस पर तो रोक ही नहीं है ना, ये आराम से बहा कर ले जाता। आप ही सोचो, आप यहाँ से किसी भी पत्थर को जो है यहाँ से धकेलोगे तो वो जो है ना, मतलब हो सकता है वो बीच में ही रुक जाए, क्योंकि यहाँ पर सीढ़ियों की तरफ बना हुआ है तो वो कहीं पर अटक जाएगा, है ना। तो वैसे ही जो पानी आएगा ना वो भी इस मिट्टी को इतना नहीं बहा कर ले जाएगा, तो इसीलिए यहाँ पर ऐसी खेती की जाती है। अब मान लो अगर यहाँ पर इस तरीके से खेती नहीं होती, बिल्कुल प्लेन होता ना, तो वो पूरी मिट्टी को बहा कर ले जाता। तो इस तरीके से इसके द्वारा बचाया जाता है। वेदिका फार्म इसको बोलते हैं। दूसरा है समोच्च रेखीय जुताई, यानी कि जुताई हम ऐसे करें कि जैसे सीढ़ियों की तरह जुताई करें हम, तो इससे भी क्या होगा, इससे भी मिट्टी बची रहेगी। वही इसी का ये टाइप है थोड़ा सा, है ना, तो इससे भी क्या होगा, मिट्टी बची रहेगी। अलग है रक्षक मेखलाएं, यानी कि जैसे हमारे सैनिक खड़े होते हैं ना, तो ऐसे ही ये देखो यहाँ पर पेड़ों को खेतों के चारों ओर खड़े कर देना। इससे ये कहाँ पर किया जाता है, ये वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर बहुत ही ज़्यादा हवाएं चलती हैं, बहुत ही ज़्यादा पवन चलती हैं। तो कई बार क्या होता है, वो पवन भी है ना मिट्टी को उड़ा कर ले जाती है, तो वहाँ की मिट्टी का निम्नीकरण हुआ कि नहीं हुआ, बिल्कुल हो गया। तो वो जो मिट्टी है ना उसको बचाने के लिए क्या करेंगे, हम पेड़ पौधों को चारों ओर खड़ा कर देंगे, मतलब खड़ा करने का मतलब लगा देंगे, जिससे जो वहाँ की मिट्टी है ना वो बहकर यानी कि उड़कर नहीं जाएगी। तो ये भी एक तरीका होता है। आगे देखो समोच्च रेखीय रोधिकाएँ लगाना, यानी कि इसमें भी क्या होता है, समोच्च रे, रेखाओं पर जो हमने रेखाएं लगा दी हैं, जैसे मान लो ये यहाँ पर, फिर यहाँ पर हमने बनाई, तो ये जो ये जो हमने ढाल बनाए थे उसमें उस पर रोधिकाएँ बनाने के लिए पत्थर, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर पत्थर वगैरह, घास वगैरह या मिट्टी के जो टीले से हम यहाँ पर बना देंगे, जिससे क्या होगा, पानी जो है ना यहाँ से निकलेगा ही नहीं, एक तरीके से ये भी दीवार की तरह हो जाएगा, दीवार की तरह ये काम करेगा, तो इससे भी हम मिट्टी को बचा सकते हैं। दूसरा है हम बांध वगैरह बना दें खेतों के चारों ओर, है ना, तो इससे क्या होगा, वो पानी वगैरह प्रवाह कम हो जाएगा और बीज की फसल उगा उगा दें, यानी कि फसल को बदल बदल कर हम बो दें, जैसे इस बार गेहूं किया है, अगली बार धान कर लें, इस तरीके से हम फसल को बो बदल बदल कर हम बोते हैं, तो इससे भी क्या होगा, मिट्टी का निम्नीकरण रुकेगा। तो ये तो था मिट्टी के बारे में, मिट्टी का निम्नीकरण क्या होता है, मिट्टी का निम्नीकरण हम कैसे रोक सकते हैं। अब आ जाते हैं बात पानी की, है ना, कि पानी भी जो संसाधन है, पानी के बिना भी हम कैसे रह सकते हैं। तो पानी वाला टॉपिक हमारा अब यहाँ से स्टार्ट होगा। तो इसने कहा है, इसने सबसे पहले हमें बताया है कि जो पानी है ना वो एक तो नवीकरणीय संसाधन है, मतलब पानी बार बार बन सकता है। जैसे एक तालाब है, उसमें पानी है, गर्मियों के समय मान लो वो खत्म हो गया, फिर वापस बरसा आएगी, वापस वो भर जाएगा, तो वो नया नया बना कि नहीं बना, बिल्कुल बन गया। तो ये क्या है, पानी नवीकरणीय संसाधन है। अब ये कह रहा है कि जो भूमि है ना उस पर तीन चौथाई भाग जो है भूमि का वो जल से ढका हुआ है, मतलब ये पृथ्वी है मान लो, इसके ये चार भाग हैं, तो ये जो तीन भाग है ना, ये तीन भाग ये तो क्या है, पानी से ही ढके हुए हैं, ये तो पानी से ही ढके हुए हैं, और ये जो बचा हुआ ना इस पर ही ज़मीन है, ये ऐसे कह रहा है, इतना ज़्यादा पानी है, इसीलिए हमारी पृथ्वी को क्या बोलते हैं, जलग्रह बोलते हैं। अब यहाँ पर देखो ये कुछ इन्होंने एक्स्ट्रा बातें दी गई है। अब जो पृथ्वी है ना उसकी सतह के दो तिहाई भाग को जो है पानी अलग अलग प्रकारों से ढका हुआ है। और यहाँ पर आगे देखो कि महासागरों का जो पानी है वो नमक वाला है, लवणीय है, और वो मानव के लिए उपयोगी नहीं है। अलवणीय जल केवल 2.7% ही है। इसका मतलब है कि हमारी पृथ्वी पर इतना जो पानी है ना, उस पानी में से केवल 2.7% ही क्या है, ऐसा पानी है जिसको हम यूज़ कर सकते हैं। यूज़ नहीं कर सकते अभी, अभी ये ऐसा पानी है जिसमें नमक नहीं है, लेकिन हम भविष्य में इसको यूज़ कर सकते हैं। 2.7% है केवल। अब इस 2.7% का भी जो 70% है ना, वो पानी तो क्या है, वो तो बर्फ़ के रूप में ही है। किसके रूप में है? बर्फ़ के रूप में। जो अंटार्कटिका है, जो बर्फ़ के पहाड़ है ना, उन्हीं में है वो तो। यानी कि अब कितना बचा, सर तीस परसेंट। ये तीस परसेंट जो पानी है वो हमारी नदियों में, हमारी ज़मीन के अंदर, जिसको हम वाटर के द्वारा, इनके द्वारा निकालते हैं, इसके रूप में हमें मिलता है। यानी कि बहुत ही कम पानी हमारे पीने के योग्य हैं, ठीक है ना। तो यही कुछ इस ये, ये जो पैराग्राफ है ना, इसमें बताया गया है। अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखते हैं कि जो पानी है ना, अब ये अब बहुत ही कम हमारे पास पानी है, तो इस पानी को हम कैसे बचा सकते हैं, वो कुछ यहाँ पर ये पैराग्राफों में बताया गया है। तो इसको ज़्यादा हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है।
अब यहाँ पर देखो पानी से संबंधित हमें क्या-क्या समस्याएं होती है। तो देखो इन्होंने कुछ देशों के नाम बताए हैं जहाँ पर पानी की समस्याएं होती है। जैसे अफ्रीका जो महाद्वीप है ना, उसमें बहुत ही ज़्यादा पानी की समस्या होती है। दूसरा एशिया है ना अपना, इसमें भी होती है, चाहे वो पश्चिमी एशिया हो, दक्षिणी एशिया हो। अमेरिका के भी कुछ भागों में पानी की समस्याएं होती है, मेक्सिको में होती है, है ना। उसके बाद जो दक्षिण अमेरिका है उसमें भी होती है। ऑस्ट्रेलिया में तो खारा पानी है, तो वहाँ पर तो बहुत ही ज़्यादा पानी की समस्या है। तो ये इन्होंने बताया कि ये जो देश हैं, ये जो महाद्वीप हैं, इनमें भी पानी की समस्याएँ, इनमें पानी की समस्याएँ होती हैं। चाहे वो सूखा पड़कर हो जाएगी, पानी ना मिले, या फिर पानी मिलेगा तो वो खारा मिलेगा। तो इस तरीके से दोनों तरीके से यहाँ पर पानी की समस्याएँ देखने को मिलती है। अब पानी की समस्याएँ जब देखने को मिलती हैं तो आखिर हम पानी के जो संसाधन है ना, जैसे नदियाँ हो गई, है ना, हमारी ज़मीन के अंदर का पानी हो गया, तो इनको हम कैसे बचा सकते हैं, क्योंकि इनको अगर नहीं बचाएंगे तो पानी की समस्या हमें भी देखने को मिलेगी। तो अगर जो पानी है, ये जो भी स्रोत है पानी को, इनको हम कैसे बचा सकते हैं वो हम यहाँ पर पढ़ेंगे। तो देखो यहाँ पर इन्होंने एक तरीका तो ये बताया कि जैसे हमारे जो भी आ, मतलब आ, सबसे पहले तो इन्होंने ये बताया कि जो पानी है ना वो ख़राब कैसे होता है। तो जैसे हमने हम दवाइयाँ छिड़कते हैं तो उससे ना काफ़ी काफ़ी सारा केमिकल होता है, तो वो भी हमारी ज़मीन के अंदर जाता है और पानी को ख़राब करता है। दूसरा जो आ, हमारा आंशिक रूप से जो शोधित वाहित मल होता है ना, नालियों के माध्यम से, इनके माध्यम से जाता है, यह भी हमारे पानी को ख़राब करता है। दूसरा जो फैक्ट्रियाँ वगैरह होते हैं, इनमें भी काफ़ी केमिकल वगैरह मिला होता है, वो जब वहाँ से पानी को छोड़ते हैं तो वो हमारी नदियों में आकर मिलता है, इससे भी हमारा पानी ख़राब होता है। तो ये तो इन्होंने बताया कि पानी ख़राब कैसे होता है। अब ये कह रहा है, अब ये जब पानी ख़राब हो जाता है तो हम इस पानी से अपना जो पीने का पानी है उसको कैसे बचा सकते हैं, या हम हमारे पानी को शुद्ध कैसे रख सकते हैं। तो इन्होंने बताया कि ये जो जो भी प्रदूषण वाला जो जल है, जैसे फैक्ट्रियों में से गंदा पानी निकल रहा है, हमारी नालियों से गंदा पानी जाके हमारे अच्छे पानी में मिल रहा है, तो उसको बचाने के लिए ये कह रहे हैं कि ये जो भी पानी छूट रहा है उसको ना पहले आप फ़िल्टर कर लो। क्या कर लो आप, पहले फ़िल्टर कर लो, और तो उसमें से जो गंदा पदार्थ निकलेगा उसको आप कहीं पर रख दो, बाकी जो बचा हुआ पानी है उसको छोड़ दो, ताकि वो नदियों में इनमें जाके मिल जाएगा, तो भी नदियों के पानी को ख़राब नहीं करेगा, है ना। ये ऐसे कर रहे हैं, तो ये तरीका हमें अपनाना चाहिए। वो उसी के साथ ही दूसरा यहाँ पर इन्होंने बताया कि भाई जो वन है, वन वनस्पति है, मतलब पेड़ पौधे वगैरह हैं, ये क्या करते हैं, पानी को लेवल को बढ़ाते हैं, क्योंकि जब ये रहेंगे तो वर्षा आएगी और उससे पानी का लेवल बढ़ेगा। तो ये कह रहे हैं कि इनको ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं ताकि हमारे जो पानी है वो उसका लेवल बढ़ता रहे और हमें अच्छे से अच्छा पानी मिलता रहे। दूसरा इन्होंने बताया कि जो खेत वगैरह में हम पानी पिलाते हैं तो उसका ना हमें जो अपना ड्रिप सिस्टम होता है, हमने साइंस में पढ़ाई था, तो वो उसका प्रयोग करें, बूंद बूंद सिंचाई का, है ना, और स्प्रिंकल वाला जो सिस्टम होता है।
ये यहाँ पर देखो, इसका हम प्रयोग करें जिससे हम पानी की जो बर्बादी है वो कम होगी, तो इसके द्वारा भी हम पानी को बचा सकते हैं, बचा सकते हैं ना। तो ये दो तरीके इन्होंने बताई है। तो इस तरीके से एक तो वो पानी जो ख़राब हो चुका है हमारी नदियों में मिलेगा, उसको आ, फ़िल्टर करके छोड़ा जाए ताकि हमारा पानी शुद्ध रह सके, ख़राब नहीं हो। और दूसरा हमारे पास जो पानी है उसको हम खेतों में पिलाते हैं ना, आ, तो उसके लिए एक तो पक्कियों की नहरों का इनका निर्माण करें जिससे पानी है ना ज़मीन में नहीं रिसेगा और पानी हमारे पास बचा रहेगा। और उसके साथ ही बूंद बूंद सिंचाई करें, है ना, और छिड़काव तंत्र का उपयोग करें। तो इन तरीके से हम पानी को बचा सकते हैं, ठीक है। तो पानी भी हमने पढ़ लिया, जल भी हमने पढ़ लिया, मतलब मिट्टी भी हमने पढ़ ली। अब आते हैं जो हमारे पेड़ पौधे हैं, पेड़ों में मतलब वनों में रहने वाले जो जीव जंतु हैं उनको हम पढ़ेंगे। तो स्कूल के बच्चे हस्तशिल्प प्रदर्शनी में घूम रहे थे, तो कुछ भी नहीं है। प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव केवल स्थल मंडल, जल मंडल और वायुमंडल के बीच में एक सकड़े क्षेत्र में ही पाए जाते हैं, जिसे हम जैवमंडल कहते हैं। इसका मतलब है कि जैसे ये हो गया वायुमंडल, ये हो गया स्थल मंडल, ये हो गया जलमंडल, तो इसके बीच का ये जो क्षेत्र है ना, इसमें ही पाए जाते हैं वन्य जीव, यानी कि वन वनस्पति, जीव जंतु, ये सभी। इसको हम जैवमंडल बोलते हैं, यानी कि जहाँ पर जीव रहता है, ठीक है ना, यानी कि जहाँ पर वायु भी पाई जाती है, जहाँ पर पानी भी पाया जाता है और जहाँ पर ज़मीन भी पाई जाती है, ये बीच का क्षेत्र क्या होला, क्या कहलाता है, जैवमंडल कहलाता है। तो इस जैवमंडल में यानी कि जहाँ पर जीव जंतु रहते हैं, इसमें सभी जातियाँ जीवित रहने के लिए एक दूसरे पर निर्भर करती है। जैसे मान लो शेर को अगर जीवित रहना है तो दो दूसरे जीव जंतु हैं उसको खाना होगा, है ना। तो इस तरीके से दूसरे एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। इस जीवन पर आधारित तंत्र को परितंत्र बोलते हैं। ये जो आधारित, ये तो ये जो पूरा सिस्टम होता है ना, इसको परितंत्र बोलते हैं। मतलब जैसे शेर है, ये चूहे को खाएगा, चूहा है वो कुछ जो हमारी वनस्पति वगैरह है उनको खाएगा, है ना, या इस तरीके से ये जो पूरा सिस्टम होता है इसी को क्या बोलते हैं, परितंत्र बोलते हैं। वनस्पति और वन्य जीवन बहुमूल्य संसाधन है, बहुत ही ज़्यादा काम के हैं। पौधे हमें, जैसे पेड़ पौधे हैं, वो हमें इमारती लकड़ियाँ देते हैं, प्राणियों को आश्रय देते हैं, ऑक्सीजन हमें देते हैं जिसे हम सांस लेते हैं, फसलों को उगाने के लिए मिट्टी के सुरक्षा की वो सुरक्षा करते हैं। उसी के साथ ही रक्षक मेखला, वही हमने पढ़ा था ना, सैनिकों की तरह खड़ा करते हैं, तो वो उसका भी काम करते हैं। भूमिगत जल संग्रह में सहायता करते हैं, मतलब वाटर लेवल भी बढ़ाते हैं, ये फल देते हैं, लेटेक्स देते हैं, गोंद, औषधीय कागज़, ये सभी क्या देते हैं हमें, पेड़ पौधे से हमें मिलता है। पौधों के असंख्य उपयोग है, मतलब इनका हम काफ़ी ज़्यादा, इनका तो प्रत्येक जो हिस्सा है उसका हम यूज़ कर सकते हैं। वन्य जीवन के अंतर्गत अब क्या क्या आते हैं, जीव जंतु आते हैं, पक्षी आते हैं, कीड़े आते हैं, जलीय जीव आते हैं, ये सभी वन्य जीवन के अंतर्गत आते हैं। इनसे हमें दूध, है ना, मांस, खाल, है ना, चमड़ी वगैरह, ऊन, ये सभी हमें प्राप्त होते हैं। जैसे कीड़े हैं, कीट जैसे मधुमक्खी हो गया, इससे हमें शहद मिलता है, फूलों के परागण से मदद, मतलब फूलों से ये शहद लेती हैं और हमें देती है।
पारितंत्र में अपघटन, अपघटक के रूप में एक महत्वपूर्ण भूमिका ये निभाती है। जैसे चिड़िया हो गई, आ, वो अपने भोजन के लिए कीटों पर निर्भर है, अपघटकों के रूप में कार्य करती है, मतलब वो कीटों को समाप्त कर देगी, यानी कि हमारी कीड़ों से सुरक्षा कर देगी, तो चिड़िया भी हमारे लिए ज़रूरी है। जैसे गिद्ध हैं, ये जो भी मरे हुए जीव जंतु हैं इनको खाता है, यानी कि ये भी हमारी सफाई का काम करता है। अगर मान लो गिद्ध नहीं हो तो हमारे जो है उसकी बदबू से ही मर जाएंगे हम तो, तो ये भी हमारे लिए गिद्ध भी ज़रूरी है। पर्यावरण का एक महत्वपूर्ण शोधक समझा जाता है, इसलिए प्राणी चाहे बड़ा हो छोटा हो, ये सभी ना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। तो ये तो इसने हमें समझाया कि जो भी वन्य जीवन होता है, चाहे वो पेड़ पौधे हो, चाहे वो पक्षी पशु पक्षी हो, सभी हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। अगर एक भी उनमें से हट गया तो फिर जो है हमारे लिए दिक्कत पैदा हो जाएगी। जैसे मान लो चिड़िया नहीं रही तो कीड़े मकोड़ों को कौन खाएगा, तो ये हमारे लिए समस्या, फिर कीड़े मकोड़े कीड़े मकोड़े हो जाएंगे, यानी कि सभी हमारे लिए ज़रूरी है। अब इसका हम वितरण देखेंगे कि जैसे कौन सी वनस्पति कहाँ पर पाई जाती है। जैसे अपना जो रेगिस्तान है ना, इसमें अलग प्रकार की वनस्पति मिलेगी, है ना, क्योंकि यहाँ पर तो सूखा ही सूखा है, तो यहाँ की जो जलवायु है वो अलग है। पहाड़ है उनमें अलग तरीके के पेड़ पौधे देखने को मिलेंगे, है ना। बर्फीले जो इलाके हैं उनमें अलग तरीके के, मैदान है वहाँ पर अलग तरीके के पेड़ पौधे देखने को मिलेंगे। तो यही वनस्पति का वितरण होता है, यही इसमें हमें पढ़ाएगा कि कहाँ पर कौन सी वनस्पति मिलती है। तो देखो यहाँ पर भारी वर्षा वाले जो क्षेत्र होते हैं ना, जो जहाँ पर बहुत ही ज़्यादा वर्षा होती है ना, तो वहाँ पर बड़े बड़े जो पेड़ हैं वो उगते हैं। बड़े बड़े पेड़ कहाँ पर उगते हैं, जहाँ पर बहुत ही ज़्यादा वर्षा होती है। इसको ऐसे समझो भाई, जिस घर में अच्छे से खान पान होगी, वहाँ के जो लड़के हैं ना, लड़के लड़कियाँ, वो कैसे होंगे, अट्टे कट्टे होंगे ना। तो वही तो बात कर रहे हैं, जहाँ पर पेड़ पौधों को अच्छे से पानी मिल रहा है तो वो भी पेड़ पौधे कैसे होंगे, बहुत ही ज़्यादा बड़े बड़े होंगे। तो इस प्रकार वन प्रचुर जंगल आपूर्ति वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। मतलब जो ज़्यादा घने बसे जंगल है ना, वो वहाँ पर मिलते हैं जहाँ पर ज़्यादा पेड़ मतलब पानी होता है। जैसे जैसे पानी की कमी होती जाएगी, मतलब आर्द्रता कम होती जाएगी, वैसे वैसे ही वनों का आकार, उसकी सघनता भी कम होती जाएगी। मतलब वैसे वैसे जो वन है ना, वो वो भी कम होते जाएंगे, और जो एक तरीके से झुंड वाले वन है ना, वो भी कम होते जाएंगे, जहाँ पर पानी कम रहेगा। सामान्य वर्षा वाले क्षेत्रों में छोटे आकार के वृक्ष पाए जाते हैं, घास भी छोटी छोटी उगती है, जिसमें घास स्थलों का निर्माण होता है। वही है, ये तो आप सभी समझते हो कि जहाँ पर पानी कम होगा वहाँ पर छोटे वन पाए जाएंगे, छोटे ही पेड़ पौधे होंगे, और जहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा होंगे वहाँ पर बड़े बड़े गुच्छेदार वाले जो पेड़ हो ना, सघनता वाले, वो वहाँ पर मिलेंगे। इस प्रकार अब जैसे मान लो कम वर्षा वाले जो इलाके हैं वहाँ पर तो भाई साहब कांटे कांटे वाले मिलेंगे, यहाँ की तो पत्तियाँ भी कैसे में बदल जाएगी, कांटियों में, कांटों में बदल जाएगी। इस प्रकार क्षेत्रों में पौधों की जड़ें गहरी होती हैं। कहाँ पर जो शुष्क वाले स्थान होते हैं ना, जैसे रेगिस्तान है, यहाँ की जो जड़ें होती हैं वो काफ़ी गहराई तक जाती हैं। क्यों? क्योंकि भाई साहब इनको पानी ऊपर तो मिलता ही नहीं है। अब इनको पानी नहीं मिलेगा तो जड़ें क्या काम करती है, पानी को लेने का। तो पानी को लेने के लिए वो बहुत ही ज़्यादा गहराई में जाती है। वाष्पोत्सर्जन से होने वाली आर्द्रता की हानि को घटाने के लिए इन पेड़ों की जो पत्तियाँ होती हैं वो भी कांटों में और मोमी सतह वाली हो जाती है। अब जो वाष्पोत्सर्जन से आर्द्रता में इनको नुकसान होता है, मतलब वाष्पोत्सर्जन यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा होता है, है ना, तो उसके कारण यहाँ की जो पत्तियाँ होती हैं ना वो भी कांटों में बदल जाती है अपनी सुरक्षा करने के लिए। शीत ध्रुवीय जो प्रदेश होते हैं, अब जहाँ पर बहुत ही ज़्यादा सर्दी होती है ना, उनमें क्या होती है, टुंड्रा वनस्पति पाई जाती है। टुंड्रा वनस्पति वहाँ पर जैसे मोस, लाइकेन, ये सभी वहाँ पर पेड़ पौधे पाए जाते हैं। सर्दियों वाले पेड़ पौधे आपने देखे भी होंगे। पिछली दो शताब्दियों में विश्व में जितने लोग थे इस समय उनसे अधिक लोग हैं। भाई साहब पिछली दो दो सौ साल रहे हैं ना, उनमें उन 200 सालों में मिलाकर जितने भी हमारे विश्व में जनसंख्या थी उससे भी दुगनी इस शताब्दी में इस समय यहाँ पर रह रही है, मतलब मनुष्य काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। तो इस बढ़ती जनसंख्या के पोषण के लिए, मतलब इनको खिलाने के लिए, फसलों को उगाने के लिए वनों के विशाल क्षेत्रों में वृक्ष काटे जा रहे हैं। भाई फसल चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, तो इसके लिए क्या कर रहे हैं, पेड़ पौधों को यानी कि वनों को समाप्त करके खेती वाली ज़मीन उसको बना रहे हैं। विश्व स्तर पर यानी कि विश्व भर में वनों का आवरण तेजी से समाप्त हो रहा है, यानी कि वन ज़्यादा से ज़्यादा समाप्त हो रहे हैं। इस बहुमूल्य संसाधन के संरक्षण की जरूरत है। अब ये हमें पढ़ाएगा कि आखिर हम वनों का संरक्षण कैसे करें, वनों को हम कैसे बचाएं। तो वन हमारी संपदा है, पौधे जंतुओं को आश्रय, जैसे पौधे हैं ना वो जीव जंतुओं को आश्रय देते हैं, मतलब उनका घर ही है एक तरीके से वो तो। साथ ही परितंत्र को भी सुरक्षित रखते हैं, है ना, अनुरक्षित रखते हैं, सुरक्षित रखते हैं। जलवायु में परिवर्तन, मानव हस्तक्षेप के कारण पौधों और जीव जंतुओं के प्राकृतिक आवास को नष्ट हो सकते हैं। मतलब ये कह रहा है कि जैसे पेड़ अगर मनुष्य जंगल में कूद गया ना, मतलब एक तरीके से जंगल को समाप्त करने लग गया, तो फिर ये हमारा जो पारितंत्र है ये इसमें बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। बेचारे जो जीव जंतु हैं उनका भी घर नष्ट हो सकता है। बहुत सी जातियाँ असुरक्षित और संकटापन्न हैं, कुछ लुप्त होने के कगार पर है। मतलब ये कह रहे हैं कि जो पेड़ मतलब कहीं जंगलों में रहने वाले जीव जंतु हैं ना, या पेड़ पौधे हैं या जीव जंतु हैं, वो कहीं तो समाप्त हो चुके हैं और कहीं सारे बेचारे समाप्त होने के कगार पर हैं। जैसे पेड़ों को, वनों को हम अगर समाप्त करते हैं, मिट्टी का अपरदन होता है, है ना, निर्माण कार्य या दावानल का मतलब होता है जंगल में आग लगना, भूस्खलन हमने देखा ही था अभी फोटो, यानी कि भू जमीन का एक तरीके से ढहना। तो इन सभी से ये मानवीय, ये मनुष्य के भी कुछ काम है, कुछ प्रकृति के भी काम है, इन सभी से जो हमारे प्राकृतिक संसाधन है वो बेचारे नष्ट होते जा रहे हैं और इसको लेकर आज जो है काफ़ी लोग जो हैं इसको लेकर चिंता कर रहे हैं। तो जो जैसे पशुओं की खाल हो गई, चमड़ा हो गया, नाखून, दांत, पंख, इनके साथ ही सींगों के, सींगों का भी व्यापार होता है। तो ये जो सभी चीज़ें हमने पढ़ी ना, इन सभी को लोग बेचते हैं। तो लालच में आकर बेचारे जो जीव जंतु है ना, इनको नुकसान पहुंचाते हैं। जैसे मान लो खाल की ज़रूरत हुई तो जीव जंतुओं को मारेंगे, सींग की ज़रूरत हुई तो जीव जंतुओं को मारेंगे। तो इस तरीके से बेचारे जो जीव जंतु हैं उन, उन, उन पर संकट आया हुआ है। तो गैर कानूनी रूप से लोग इनका व्यापार करते हैं तो इन पर संकट आया हुआ है। कुछ जंतु जैसे चीता, शेर, हाथी, ब्लैक बक, मगरमच्छ, दरियाई घोड़ा, हिम तेंदुआ, शुतुरमुर्ग, मोर, ये सभी जो जीव जंतु है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इन पर अभी अभी काफ़ी संकट आया हुआ है, क्योंकि लोग ना इनको, इनके जो पार्ट्स होते हैं ना, जैसे इनकी खाल हो गई, इनकी चम, चमड़ी हो गई, इनके सींग हो गए, नाखून, दांत, ये सभी को बेचते हैं। तो बेचारे इनको मार मारते हैं मारते हैं, तो इसलिए इनको, इन पर संकट आया हुआ है, ये हमें बता रहा है, ठीक है ना। ये हमें क्या कर रहा है, बता रहा है। कहाँ तक पढ़ना है भाई, बिल्कुल अब एक ही पेज रह गया है और उसके बाद ही हमारा समाप्त हो जाएगा। तो ये हो गया था हमारा। अब आगे यहाँ से देखो, राष्ट्रीय उद्यान हो गए, वन्य जीव अभ्यारण्य, जैवमंडल नीचे हमारी प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन को सुरक्षित रखने के लिए बनाए जाते हैं। इसलिए सरकार क्या कर रही है कि राष्ट्रीय उद्यान बना रही हैं, है ना, मतलब उनमें फिर किसी को आने जाने की स्वतंत्रता नहीं होती है, सिर्फ घूमने जा सकते हो। तो इन सभी के माध्यम से सरकार इनको बचाने की कोशिश कर रही है कि वरना ये जो आदमी है ना, ये तो इनको भाई छोड़ेगा नहीं, इसलिए इनको वो बचा रही है। अगर प्रजातियों की सापेक्ष संख्या को भंग नहीं किया जाए तो पर्यावरण में संतुलन बना रहता है, है ना। अगर मान लो जितने की ज़रूरत होती है ना कि मतलब कि इतने तो शेर होने ही चाहिए, अगर उतने बने रहे तो फिर हमारा जो पर्यावरण है वो सुरक्षित रहेगा। लेकिन अगर मान लो जितने की ज़रूरत है अगर उतनी संख्या में भी नहीं है तो फिर संकट आ जाएगा। विश्व के अनेक भागों में मनुष्य ने अपने कामों से, क्रियाकलापों को मतलब कामों से अनेक जो प्रजातियां हैं उनके प्राकृतिक आवासों में उथल पुथल कर दी है, यानी कि भाई साहब नष्ट कर दिए हैं उनको। अनेक जो पक्षी हैं, जीव जंतु हैं, इनका शिकार कर लिया है तो बेचारे कई सारे तो मर गए हैं और कई सारे मरने वाले हैं। प्रादेशिक और सामुदायिक स्तर पर जागरूकता कार्यक्रम जैसे सामाजिक वानिकी, वन महोत्सव को प्रोत्साहित करना चाहिए। यानी कि हमें लोगों को जागरूक करना चाहिए कि हमें वनों में रहने वाले जीव जंतु हो गए या वनों की वनस्पतियाँ हो गई, इनको हमें नष्ट नहीं करना चाहिए, हमें शिकार वगैरह नहीं करना चाहिए। स्कूली बच्चों को भी पक्षी देखने, प्राकृतिक कैंपों में जाने के लिए हमें प्रोत्साहित करना चाहिए कि बच्चों देखो, आ, मतलब जीव जंतुओं को देखो, वनस्पतियों को देखो, ताकि आपको भी आ, इनको लेकर बच्चा मतलब बचाना चाहिए, इनको विद्यार्थी जीवन से ही हमें बचाने के लिए बच्चों को पढ़ाया जाना चाहिए, इसे कह रहा है। बहुत से देश पक्षियों और पक्षियों को, पशु पक्षियों को मारने और उनके व्यापार के विरुद्ध हैं, मतलब ऐसा रोका गया है कि व्यापार ना तो पशु पक्षियों का व्यापार होगा ना ही उनको शिकार होगा, इससे कई सारे देशों ने रोक लगा दी है। भारत की बात करें तो भारत में शेरों, चीतों, हिरणों, सारंग, मोर, इनका मारना अवैध है। अगर इनको मारा तो आपको जेल हो जाएगी, ये आपको कह रहा है, है ना। तो इनको मारना बहुत ही ज़्यादा दिक्कत पैदा कर देगा आपके लिए। तो ये आपका चैप्टर यहाँ पर समाप्त हो जाता है और हमने ये आपका जो सेकंड चैप्टर था ये भी कवर कर लिया है। तो हमारे भूगोल के दो पार्ट हो चुके हैं। अब देखो दोस्तों, अभी तक तो हमारा नॉर्मल पढ़ाई चल रही थी, अब हमारी कल से जो आपके सामाजिक विज्ञान के लिए वीडियो आएगा वो पीपीटी के माध्यम से आएगा, मतलब उसमें आपको हर एक बात फोटो के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से समझाई जाएगी, एक एक जो पॉइंट है आपका क्लियर होगा। तो कल से अच्छे से वीडियो को देखना ना भूलें और आपके ग्रुप वगैरह को ज्वाइन करके रखें ताकि जो भी इंपॉर्टेंट स्टडी मटेरियल है वो आपको मिलते रहे। ठीक है, तो thank you so much video को लास्ट तक देखने के लिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।